हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पर मैं आपको एक स्टॉक बताऊंगा और साथ साथ में उसका टारगेट भी बताऊंगा। देखो स्टॉक मैं आपको बोलूँगा बहुत दिनों बाद दौड़ा है, बहुत दिनों बाद। जब से ये कंपनी आया था मैं आपको बता दूं तो लगभग नहीं दौड़ा था। मैक्सिमम अगर आप देखोगे तो ये आईपीओ जब आया था यहाँ पर बाज़ार में, देख सकते हैं, जब आईपीओ आया था तो लगभग सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास आया था, सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास देख सकते हैं। और हालांकि ये स्टॉक थोड़ा हाई भी गया था, लगभग नाइन्टी टू रुपीज़ के आसपास। और उसके बाद ना केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिला था, लगभग थर्टी थ्री परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट था यहाँ पर, थर्टी थ्री परसेंट से भी ज़्यादा गिरावट था। उसके बाद इतना गिरावट होने के बाद स्टॉक भागना स्टार्ट किया और लगभग हर एक लेवल को तोड़ने की कोशिश किया और अभी स्टॉक फिर थर्टी थ्री परसेंट के गिरावट पे ही देखने को मिल रहा है आपको। तो कंपनी का नाम देख सकते हैं Xelpmoc Design लिमिटेड आपको बताया जा रहा। ये कंपनी के बारे में मैंने तब वीडियो बनाया था जब इसका आईपीओ आया था, जब इसका आईपीओ आया था तभी वीडियो बनाया गया था। हालांकि बहुत नया स्टॉक था और बहुत छोटा, मतलब बहुत छोटी कंपनी है, IT sector की कंपनी है, लेकिन बहुत छोटी कंपनी है। और इसके ऊपर ना, इसका ऊपर प्लेज भी है, प्लेज मतलब कंपनी ने कहीं ना कहीं से अपने शेयर को प्लेज कर रखा, तो ये भी एक नेगेटिविटी है। लेकिन हाँ, कंपनी ने अच्छा खासा ही रिटर्न दे रखा है यहाँ पर। और लगभग हज़ार करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है कंपनी का, काफ़ी छोटा है। लेकिन फिर भी जिस कदर ये स्टॉक अगर देखोगे तो एक महीने में ये स्टॉक गिर चुका है, लगभग छः महीने में भी स्टॉक देखो तो थोड़ी बहुत गिरावट ही देखने को मिली है। तो देखो मेरे हिसाब से जो लगता है ना कि इसने जो एक लेवल जो टच किया है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का लेवल, चार्ट के हिसाब से टेक्निकली देखें, मैं आपको यहाँ डायरेक्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो लगभग ये जो कंपनी ने यहाँ पर जो है फाइव हंड्रेड का लेवल टच किया, ये वापस जो है फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आता हुआ नजर आएगा, याद रखिएगा फोर हंड्रेड रुपीज़। और जब फोर हंड्रेड को टच करेगा तो उसके बाद नेक्स्ट टारगेट लगभग जो है आपको फोर फिफ्टी या फाइव हंड्रेड के आसपास पहुंच जाएगा। लेकिन पहला इनिशियल टारगेट लेके चलेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और फिर धीरे धीरे मैं आपको और भी अपडेट यहाँ पर देता रहूँगा। यहाँ पर अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर शेयर का प्राइस तो चार सौ रुपये के आसपास है, तीन सौ रुपये के आसपास है, तो ये कंपनी छोटी कैसे हो गई। देखो किसी कंपनी का प्राइस, जो शेयर का प्राइस है उसके हिसाब से आप नहीं बोल सकते कंपनी छोटी या बड़ी है। कंपनी का मार्केट कैप देख के बताया जा सकता है, केवल चार से पाँच सौ करोड़ का ही मार्केट कैप है, थाउजेंड करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है। कंपनी बहुत छोटी है IT sector में और ऑलमोस्ट डेट फ्री है। पहले इस कंपनी के ऊपर थोड़ा डेट भी था तो कंपनी ने अपना डेट रिड्यूस करना स्टार्ट किया, प्लेस था तो कंपनी अपना प्लेस जो है धीरे धीरे हटाने की कोशिश कर रही है यहाँ पर। बाकी मैं आपको बोलूँगा कि आप नोटिस करो, ज़्यादा बेटर होगा। और मैं आपको जो है डिटेल वीडियो बना बना के बताते रहूँगा। ये क्या होता है, मॉर्निंग का वीडियो में शॉर्ट वीडियो बनाया जाता है ताकि आप तक तो केवल पहुँचा दिया जाए ये वीडियो किसी न किसी तरीके से इशारे में। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आपको N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ देखने को मिलेगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। और जो चार्जेस वगैरह हैं वो भी बहुत छोटे-छोटे होते हैं। यहाँ पर जो चार्जेस वगैरह होते हैं, डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरनेट में जो हर जगह देखने को मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।